Hello and welcome to my channel Vinayak cooking and craft. तो गाइज आप देख रहे हो kanhaji और इनका ये प्यारा सा bed, इसे मैंने घर में तैयार किया है। और kanhaji के कपड़े तैयार करना तो मैं आपको बता चुकी हूँ पिछले वीडियो में, और आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और आज मैं आपको बताऊंगी कि kanhaji के लिए ये प्यारा सा लुक देने वाला bed किस तरीके से आप तैयार करें। तो ये bed बहुत ही ईजिली तैयार हो जाता है, सिर्फ थोड़े से कपड़े, थोड़े लेस और, अ, कुछ पैच का इस्तेमाल करके और मिठाई के डब्बे के इस्तेमाल से आप ये प्यारा सा kanhaji ka bed तैयार कर सकते हो। तो वीडियो को फुल वॉच करिएगा, तभी आप बहुत ही प्यारा सा ये bed तैयार कर पाएंगे, जैसा कि मैंने तैयार किया है। ये देखिए, सिर्फ मिठाई के डब्बे और इस तरीके का लेस हमारे पास बचा हुआ था कपड़ों का, बिल्कुल नया लेस है ये, और ये कपड़े भी नए हैं, जैसे सूट ब्लाउज पीस के बचे हुए कपड़े के इस्तेमाल से मैंने ये bed तैयार किया है। और इस तरीके का पैच था मेरे पास जिसे मैंने यहाँ पे लगाया है। देखिए कितना प्यारा सा लुक आया है। थोड़ी सी मोर पंखी थी मेरे पास, उसे लगाया है, और ये दूसरे कलर का लेस मैंने लगाया है। और सिर्फ ये देख रहे हैं जो आप bed, ये मिठाई का डब्बा है। तो बहुत ही प्यारा सा ये bed हमारा तैयार हो गया है और बनाने में बहुत ही मज़ा आ रहा है और इसे आप बनाना ज़रूर चाहोगे। तो फ्रेंड्स वीडियो फुल वॉच करिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारे वीडियोस को शेयर भी करते रहिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर आप अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फुल वॉच करिए वीडियो और बनाइए बहुत ही प्यारा सा ये kanhaji ka bed. तो आइए आज बनाते हैं laddu gopal ji ka bed. तो इसके लिए बस कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी आपको। कुछ इस तरीके से गोटा पट्टी लेस चाहिए आपको, और इस तरीके से कोई कपड़ा चाहिए। बिल सारी चीज़ें बिल्कुल नई है, लेस भी नए हैं और ये जो कपड़ा है ये भी नया है। तो सूट या ब्लाउज पीस से जो कपड़े बचे हों, नए हों, थोड़े सुंदर से हों, उनका आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरे सूट पीस का बचा हुआ कपड़ा है, उसे मैंने ले लिया है। इसके अलावा आपको चाहिए ये जो फोम आते हैं, ये ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं, कई बार कपड़ों के साथ में भी आते हैं, तो वैसे ही मैंने इन्हें निकाल के रखा था। और इसके अलावा इन्हें चिपकाने के लिए आपको चाहिए ग्लू, और आपको चाहिए इस तरीके का आधा किलो का जो मिठाई का डब्बा होता है वो। तो इस डब्बे को मैंने इसमें से मिठाई निकाल के इसे अच्छे तरीके से साफ़ करके मैंने हल्का सा इन्हें धो के और धूप में सुखा लिया है, तो ये बिल्कुल साफ़ है। तो चलिए अब शुरू करते हैं bed बनाना। तो ये जो फोम है इसे मैं इसी डब्बे के साइज़ का कट करूँगी। ये देखिए इस तरीके से हमें चिपकाना है साइड साइड में और यहाँ तक। तो बस यहाँ से मैं इसे पहले कट करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड से मैंने इसी नाप का कट कर लिया है। अब इधर से भी हमें इसी बराबर नाप का कट करना है। तो ये देखिए ऐसे आप रखते हुए और इस तरीके से ले आइए, और ये जो एक्स्ट्रा है इसे आप इस तरीके से कट कर लीजिए। तो ये देखिए मैंने कट कर लिया है। अब सेम तरीके से दूसरे साइड भी मैं इसे काट लूँगी।
बहुत ही प्यारा सा bed तैयार होता है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे फेविकोल ले सकते हैं। और वैसे तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक ग्लू लिया है, इससे कपड़े चिपकाने में भी आसानी होती है, कपड़े अच्छे से चिपकते हैं, तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल किया है। वैसे कागज़ और ये फोम तो आप उससे भी चिपका सकते हैं, फेविकोल से भी, लेकिन कपड़े और लेस जल्दी नहीं चिपकते उससे, तो आप फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल करिए। यहाँ पर ये देखिए, मैं यहाँ पर अच्छे से ग्लू लगा रही हूँ चारों तरफ और फिर इसके ऊपर इस फोम को चिपकाऊँगी। तो ये देखिए फोम मैंने चिपका दिया है और ऊपर से ये जो पिंक कपड़ा मैंने लिया था इसे भी चिपका लिया है। और अब हम इसमें लेस लगाएंगे। तो लेस हमें तीन तरी साइड से लगाना है इस तरीके से, और एक साइड हम ऐसे ही खुला रखेंगे जिधर हमारा सिरहाना रहेगा। तीन साइड से मैंने लेस लगा दिया है। और अब हम लेंगे इस तरीके से कोई भी कॉटन वो मिठाई का डब्बा या फिर कड़ा पेपर आप ले सकते हैं। और ये देखिए मैंने छोटा सा मिठाई का डब्बा लिया है और साइड साइड से मैं इसे कट कर रही हूँ। इससे हम अपने bed का जो सिरहाना है उसे तैयार करेंगे, यानी कि ये इस साइज़ का होना चाहिए। आप देख सकते हैं थोड़ा सा बड़ा है तो मैं इसे कट कर लूँगी। तो ये देखिए आप इसे नाप सकते हैं, इस तरीके का होना चाहिए। अब हम इसके ऊपर भी ये जो फोम है इसे लगाएंगे इस तरीके से। तो किनारे हमने लेस तो चिपका लिया, अब ये जो कट किया था हमने मिठाई का एक डब्बा, उसके ऊपर हमने इस फोम को चिपका लिया है। अब हमें इसके ऊपर लेस लगानी है, तो इस तरीके से हम थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे और इसे इस तरीके से चिपकाएंगे और पूरे राउंड में आपको इन्हें चिपका लेना है। और ये देखिए पूरे राउंड में ये लेस को मैं ऐसे कवर करते जा रही हूँ, यानी ये जो फोम लगाया था हमने उसे मैं अच्छे से कवर कर रही हूँ ताकि ये बहुत ही खूबसूरत सा लुक आ जाए यहाँ पे एक। ये देखिए तो ये हमने अच्छे से कवर कर लिया है। अब बस इसे हमें बैक साइड में, यानी जो हमारी उल्टी साइड है, इसे कट कर लीजिए और यहाँ पे इसे चिपका लीजिए। तो ये देखिए बैक साइड में चिपका लिया है मैंने। अब ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे हमें ग्लू लगाना है और फिर इस तरीके से इसे हमें यहाँ पे चिपका लेना है। तो ये देखिए इसे मैंने ऐसे चिपका लिया है। ये बिल्कुल सिरहाना भी हमारा तैयार हो गया है। और अब क्या करना है, ये देखिए मेरे पास दो इस तरीके के पैच पड़े हुए थे, कोई भी स्टोन मोती आप यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हैं। तो इसे मैं यहाँ पे चिपका रही हूँ और इससे बहुत ही प्यारा सा लुक आ जाएगा और ये kanhaji ka bed पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। ये देखिए दोनों तरफ आपको चिपका लेना है। और अब देखिए ऊपर ये हल्का हल्का दिखाई दे रहा है, तो इसे अगर आप कवर करना चाहते हैं तो यहाँ पे सितारा, मोती कुछ भी लगा सकते हैं। और मैं ये जो लेस है इसे ही पतला सा कट कर ली हूँ, ये देखिए, और इसे यहाँ पे चिपका दूँगी जिससे इसकी खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि laddu gopal ji ka bed बहुत ही प्यारा सा तैयार हो गया है। और आप इसे जितना खूबसूरत बनाना चाहें, जिस तरीके से बनाना चाहें, अपने हिसाब से कुछ और डेकोरेशन चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको पसंद भी आया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हमारे वीडियोज़ को अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड सर्कल में शेयर भी करते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही अनोखे वीडियोज़ लेके। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, take care, all the best. तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय फ्रेंड्स।